मन्चते शशोबित सिंग साभ गयानी प्रणान सिंग जी मिर्याती सतकार योग डक्टर हर्पजन सिंग जी प्रफेसर साबर साभ आते मापुर्क संत गयानी हर्णान सिंग जी खालसा पें ड्रावाले और मेरे समने बैठी गुद्धी जनो फते परवान करो वाही गुर जी का खालसा वाही गुर जी की फते सो मैं अपने पेपर नो 15 मिन्ट दे विच कोशिश करांगा कि आप जी समने जो मैंनों दिता गया विशा टकसाली जीवन दिया विशेश्टाईया क्योंकि अपन चाहिए साथे पहले अमरीसार सेमिनर होए ने उस तो बाद दिली आज तीजा सेमिनर है साथा पर मेरे ख्याल दे विच संकत जेडी आओ आज खास करके पटे आले तो और हर्याने दे लगके तो पहुंची है थे टकसाल दे सबन दे विच क्योंकि काफी मेरे वर्गे जीवन नौजवान वर्गे दे भी थे विद्यार्ती सक्यार्ती बैठे ने उन्हानों टकसाल दे जीवन शाब्दे कर्थ ने जा टकसाल है कि थोड़ा जा उदे बारे वी दसना जरूरी है इत्यास करां जाँ विद्वान ने जो अर्थ कीते है टकसाल दे कि टकसाल शबतों पर आवकरना जो कड़ा गया है उस दी समाज विच यो कीमत होवे पाईकान सिंग नब अनसार टकसाल दा अर्थ टके बनाऊन दा कर जा जित्य रुपए बनाई जांदे हो और ड़क्टर हरपाजन सिंग जी टकसाल दो इस तरह पर भाशित कर दे हन कि टकसाल शबत संस्क्रिट पाशा दे दो शब्द टंक अतिशाला दे समेलना बढ़े है टंक शब्दा एक अर्थ है चांदीदा सिक्का अतिशाला दे अर्थ है कर जिवे टंक तो विगड़के टका शब्द बनेया है उसे तरह टंक शाला तो टकसाल शब्द बनेया है टंक शब्द विच होर भी जिड़े इन दे अर्थ हैं वो वक्षों को विद्वानाने कीते हैं तकसाल जिता तुनों निश्चित अकार अते रूप परदान करकर कि तराश्या जानदा है इसे तरही महान इतिहास कर डक्टर सुखद्याल सिंग जी उनसार तकसाल शब्दों पावे के जिते किसे वस्तुदी कार्द कड़ी जानदी होगे जेकर इसे शब्दनों राजनिती खेतरना जोड़ा जानदा है ता इस दा पावशाही सिक्यानों टालन वाला कारखना बन जानदा है जेकर इसनों विद्यकम्याली जोड़ा जावे ता एही शब्द वक्वक किसम्दे दिर्ग अध्यानदा के इंदर ते प्रतीहिक बन जानदा है टकसाल दी बंतर सुरूप विच पावे पिनता होवे पर शुद सुन्दर ते एक सार कारख करन नई उस दा विशेश गुन होंदा है टकसाल शब्द विच उस करजा स्थानों अख्या जन्दा है जिते कुछ कड़िया जाए कार्थ पावे गहने जा सिक्के दी होवे मांसिक जा बहुत दिक पद्दर दी होवे सुर्थ जा शब्द दी होवे तकसाल विच कड़ेगी चीज हमेशा मौलिक सिक्के बनते पूरण होंदी है मैं जो अपने विशे उनसार टकसाल दे जीवन दियां वशेशता ही है क्योंकि मैं जड़े पॉइंटां दा जिकर किता है जहां मैं अपने पेपर जे लिख्या हो चोदां दो पंदरा पॉइंटां उपर फोकस किता है पर समा साध्यकुल इनना को है कि मैं चार पंज जड़े पॉइंट रहे हो ना आप जी समने एक्स्प्रेइन करांगा जिमें गुर्बानी उनसार सची टकसाल दे साथ गुन दस्से गए हैं जत आचरन पित्तन होवे तीरज दुज्यां दी वदीकी सहार सके मत अकल उच्ची समझ होवे ज्यान विशाल चांडन होवे पहो प्रबुदा डर हिर्दे वज़े टिके रहे तब ताओ सेवा दी कालका ली जावे पहो दिल विच प्यार होवे इसन साण उन टाक साल दे मुखियां दे जीवन विशेश्ता है कि उन्हेंगन ही विशेष है कि आँ, दुझी महान के पाऩ दस्वे पाशा ने उन्हार मुखियां दे जीवन दे लिपर किती है कि उना दे जीवन ही विशेश बन गया है जिदे विच मैं 12 या 13 पॉइंट न जीकर करांगा उदे विच मैं ब्रीफ दे विच जे डे 4 पॉइंट ने उनना उपर मैं गल करन जा रहे हैं सब तो पहला पॉइंट है जी गुरुबानी दा अदव सतकार ते लिखन पड़ांदी सेवा तक साल दे मुखियां दी जीवन दी विशेशता रही है कि उना ने गुरुबानी दा अदव सतकार ते लिखन पड़ांदी सेवा वो शुरू तो कर दे आएने जिदे विच सनो माँ पुर्शा दे जीवन दे विच आप वहारे गल्ला समने हो दियाने कि टकसाल दा मुखी पल-पल गुर्बानी दा अजब सत्कार दा ख्यार रखदा है जाद भी मुखी कथा करदा है तब पंक्ती पढ़न वाले पाठी सिंग नो सज़े पैसे बठाके आप खबे पासे बैठा है कोई पुछ अंगी सिंग भी बानी पगदा होए टकसाल मुखी उसनो सरहाने वाले पासे यदे उच्ची जगा बठाउंदा है आप पैंद वाले पासे यदे निवा होके बैठा है टकसाल दा कोई भी विद्यार्ती पैन वाठ लाके जाँ शरीर दे किसे भी हिस्से दे खार्ष करके मुह ते हठ फिर के आद शिरीगुरु गरंसाभ जी दे गुटके पोथिनों हठ लगाउंदा अपनों कदी भी नजर नहीं आवेगा ए टकसाल दे मुखी दे जीवन दी बहुत वड़ी विशेश्चता है क्योंकि जीवन दी विशेश्चता टकसाल दे मुखियां दी है उत्थों दे वड़ियारतिया ने उन्हानों ही समने रखके अपने रॉल मॉडल बनके चलना है टकसाल दे मुखी दी अफ्स चजजी सिख्या इस तो लावे मुखी जथे समय जित्थे भी जान देने उत्थे नानल विद्यारतिया उस संथ्या दे कथा सिखाई जान दी है आज कल पामे संसार दे विच है यारा यूनिवर्स्टियां ने पर ओ अकादमिक पद्र ते मोटे मोटे पैसे लए कैसी विद्या हासल कर लेने है पर एक मिसाल है दुनिया दे विच इकलौती मिसाल है कि टकसाल दमदमें टकसाल ऐसी यूनिवर्स्टिया जित्थे फ्री विद्या दित्ती जान दिया केवल अकादमिक विद्या नहीं ओथे तार्मिक और अपने जीवन नों बनानवास्ते विद्या दिते जान दिये उस्तों बार जे मैं अगले पॉइंट दी गल करां तक टक साल दे जीवन दे मुखियां दी जी निर्पैता जग जा रहा है जे सानू अज भी असी मनलों असी अज गल कर रहे हैं कि समय दे अनसार और वाला समा बहुत कम भीर है पर टक साल दे हुंद्या सानू ऐसे किसे भी परशाशन तो किसे भी साध्य पंथ वरोदियां तो डरली जरूरत नी काउंकि टक साल ऐसी फाज है और गुरु प्यारें दी ऐसी फाज है जिनना नो सानू अज तक भी क्योंकि पिछले समय दे विचे टक साल दे वरोदियां ने चाहे ओना नो पिठ पिछे शुड़ा को पर निकाल कीती है पर मापुर्खा ने बड़े निर्पैता दे नाल टक साल नो और टक साल दी शान नो और सिख पंथ नो ऐसा स समान दवा के ऐसा खड़ा किता है कि जो फाकर दे नाल सी टक साल नो अपने जीवन दे विच ओना दे जीवन शैले नो पनाउन दा हर कोई यतन कर रहे है निर्पैता दी गल करिये कि टक साल दे मुखी दे जीवन दे विशेश्चता निर्पैता टक साल दा मुखी गुरू फरमेश्चर दो बिना किसे दा पैनी मनदा तक साल दे मुखी दे नाम नाल गयानी लकब जुड़ा हुए है आते नो अवे पाशा जी ने सलुकां भी जीवन दे लच्छन एही दसे हन कि जो ना किसे दो पै ना किसे दा पै दिन दा है और ना किस दा पैन दा है इस दी परत साख मिसाल बबादीप सिंग जी पारिमनि सिंग जी जीवन मीं चू मिली है लहा बना दे साल जूओन जी नी सिंगान फड़ाउन ली किया गया भर पाई जी ने बिना किसे पातों सूबतेन नूंकार कर दिता संत करकार सिंग जी ने अमर्जंसी दोरान सेंती नगर किरतन कड़े गुर्दासपुर विखे एक कटना जाओ दूंदी है इत्यासकारन विस्दा जिकर किता है कि गुर्दासपुर विखे डीसी निर्णकारी होन करके संता ने उत्यों चेचा नगर किरतन कड़न दा प्रोगरम बनाया नगर किरतन दो पहली राद दस वजे एक पुलिस अफसर संता दे पास एक सरकारी खातले की आया कि सवेरे नौ वजे वड़ी शड़कते वेली होनी चाहिए दिया क्योंकि नगर किरतन तुसी पहला बला कड़ लो केंदर दे और पंजाब दे मंत्री आ रहे हैं ता माँ पुर्षा ने उत्तर दिता कि दोहां मंत्रिया नों कहे दो कि हेंददी चादर शिरी गुर्टेग बहादर जी याद विच महान नगर किरतन आ रहे हैं आते मंत्री सड़क दे कनारे होके जोड़ा पिछले पासे लाके दोवें हत जोड़के खलो जान आते सड़क खाली कार देन एसी निर पैता माँ पुर्षा दी कि केंदर दे मंत्री होन पामें स्टेड दे मंत्री होन गुरु गरंट साथ जी दो उपर उना दे और जहां सिक पंच दे वेचे गुरु गरंट साथ जी दो उपर आसी किसे निन नी मन दे इसे तरह इराम लिला ग्राउंड दे दिली विखे शिरी गुरु तेग भाधर साथ जी तीजी शतावदी जो शिहिदी शतावदी मनाई गई गई साथ दसंबर 1975 वाले देन नगर किरतन पुजा दा बाई लाक दे इकाठ दे विचों जो पारदी परदानमंत्री इंदरा ग किता स्टेइटों कुछ ने थावाने क्या कि परदानमंत्री शिरी मति इंदरा गंदी ने पंजाब ना रिष्ता जोड़ रहा है तब परदानमंत्री ने स्टेइटों बोल दे हुए कि हा कि दिली दे तक्त शिरी गुरु तेग भाधर जी महराज नो शिहिदी किताई सी ओ ही दिलीदे तक्त अज जहाय को संता और घ्रज्पूत परदान मंत्री जेन सुव आपनु रखता दाओवा स्क्रभत प्रेम् आठुस्थunder श्यधूर, उनना दिया इस करिए इसलिए मोने पततवाल किसे सिख भी बी नो दा रिष्टा नहीं करना चाहिए दा दूसरी कल दा उत्तर दिन दे होई संत जी ने क्या कैसी इंदरा गांदी नो पुछना चाहूं दे हा कि तो आनों दिली दा तक्त दौया किसने है जेकर तुसी गुरु तेग बहादर जी नो सीस निवाओन आये हो ता तुसी कोई एहसान नी किता जेकर गुरु सेब शहादत ना देंदे ता इस्तखदा मौलक कोई सुन्नत वाला होना सी ता सारे पास से सलाम ऐलाकम होनी सी ते बीबी जी ने अपने लिवास नो बुर्के विच कैद किता होना सी संत गयानी जर्नेल सिंग खाल साथ पे नरावला देंदेर पहता जग जार है चौबी अपने ने उन्सो असी निरिंकारी मुखी नो दिली विच कतल कार देता गया इस कतल केस विच निरिंकारी हैं ते सरकार वलो संता नो दोशी टहराया गया ते एक कतल होना दी शेयत होया सरकार दा कहना सी कि इंदरी जांच बियाओनों दे डी आई जी छेखर ने एक होर सीनियर रितकारी ने शोमनी कमिटी दे दे दफ्तर विच पंज मई उन्सो असी नो संता ने जो प्रशन निर्मकारी का गलकान दे समंध विच या पुछे ता संता ने उनना निर्पैता नाल जो उत्तर दिता मैं को दो जेड़े उनना नाल गल होई संता जी नाल ओदे बारे मैं थोड़े जिकर कर रहे हैं पहला प्रशन सी तो अड़ा मिलाव किस नाल है संता ने उत्तर दिता कि संत उत्तम सिंग जी खडूर साहब वाले, संत बाबा खडग संग जी कारसिवा वाले, संत करपाल संग जी इसे तरह उन्हें ने बट्टी सिंगा दे नाम ले अधे दूसरा उन्हें स्वाल सी कि एता सब महात्मा हन तांको संथ जी दा उत्तर सी होर बलैगता मा करदा नहीं किसे बलेक किये। चोर जा समगलर दा ना लवा। ए सी निरपैता संताधी। इसे सवाल कैंदे तो हड़ी कोड हतियार हाँ। कार भइन ना हँ तो संतजी कैंदे जिसने हाँ मेरे कोल हाँ पर मेरे कोल है केंदे किनिया केंदे जनिया तुसी लाइसंस बनाए हैं सारीया साधिया हैं असे जिस तो मंगले ये सानों कोई जवाब नहीं दें दा एसी संता दिने रपैता और तीसरा पॉइंट जिसते मैं गाल का रहे हैं जट सत्विच परपक टकसाल दा मुखी दे जीवन दी सब तो वड़ी विशेशता कि ये जट सत्विच पूरन तौरते परपक होंदा है इते जट सत्विच परपक ता एक का नारी जती होए तो नहीं है टकसाल दे जातर मुखी गैस्ती होए हैं संत बिशन सिंगी चुपाले गुरद्वारा से होए साने जट पदी में अपने गल कर रहे हैं कि जट सत्विच परपक ता टकसाल दे मुख्या दे जीवन दे विच विशेशता एक रात उस पेंड़ दे सेठने मां पुर्खा दे जीवन दी प्रिख्या कर नवासती अधी रात नो अपनी नून ना लेके दुद दा के दुद पियो ते मैंनों अपने चर्णा दी शो बक्षो संत जी ने क्या तूं कौन है अद्धी रात सान दुद शी कौन वाली तागों कहिं दी जी तो अड़ी दासी हां संत जी ने क्या चूड बोल के दुद दे बहाने अपने कुल नास करवाना चाओं दी हैं जा चली तूं साधी की लग दी हैं असी तेरी शकल नों देखना पसंद नी कर दे एक जट सत दी बहुत वड़ी एक उधारना सदे समने इसे तरह रहत विच पर पक तक साल दे मुखी पस हर पल पंज का कारादी रहत पर पकता है आज कल साधी बर गेज़ी रहत विच पर पकनी अमरिच चाहे शग्लिया पर जडी बेयद भी है पंज का कारादी अकसर ना जाएं असी ना चाहिए तावी साथ दो पुल ना हो जान दिये पर टकसाल दे विद्यार्तियां सक्खियार्तियां और टकसाल दे मुखियां दिये विशेश्टा है कि उना दे जड़ी पंज कारानी पर पकता है उना उपर हमेशा अमल कर दे हन। संथिया करनी इस तरह टक्साल दे मुख्यां मिच सेवा पावना वद्यार्थियां दे जीवन तो ही परही हुंदी है संत बिशन सिंगी दा नित्ये एही उना कर्मसी की तड़के सवा पहर दो बजे एक वजे रात उनसार उठना दे शनान करना परना सा संग दे शनान लिखू विचों गागरा कड़ कड़ के टूटियां दे हम आम पर ने फिर अपनी उतली पूरी नाल दरबार से विचाड़ू दे के संगतानों जो उस वक्त तक अशनान करके हट जान दिया संग दो दिचा ते शरदई समेन सार्श काउं दे बहुत वड़ी एही संथा दे मुख्या रा ओ कहा करदेशन की सेवा है आप जिने संथ बिशन सिंग जी पासो संगत दे शनान करांदी सेवा आप लई गागरा नाल जाल काड़ के पहला संथा शनान करांदे फिर संगतान दे प्रकाश अस्तान वी चारू देन दा नियम वी आभी हो करया करदेशन जिन्नी देनी व एक होर साथे को बहुत वड़ी दारना होंदी है सेवा पावना जो चकसाल दे मुख्यां दी जीवन दी विश्यिष्टा है कि संत बिशन सिंग जी सिम्रन ली बार जाया कर दे सन ता अपने नाल पाणी दी टेंड लाया के जान दे सन हमेशा उन्हों दे नाल होंदी सी एक दे पानी दी टेंड के दे रोड़ गई उसे वेले संत ग्यानी सुंदर सिंग जी दे माननों एक तरक वजी के महात्मा जी प्यासे होंगे ठंडे जल्दा गडवा परेया ते तुपे महात्मा जी दी पाल भी चल पए महात्मा जी एक बिर्श हिटां बैठे इस तरह आपने जेश्ता तार्मिक ते समाज अखितर गुरु गोबन सिंग जी ने गुरु सिख्ण गुर्बानी दे शुद उचारला ते अर्थान देड करवान लई एक संपर्दा दरम किता गुरु सहिव जी देश दी पूरती ली तेन सो साल तो टक साल इस कारजली वी बचन बद है समय देविच इस तो भी पारा समा क्योंकि जाप रहे हैं असी सुचेत ना हो ये ताह ए अन वाला समा भी सानु दिखना पैसकता है पर इत्थे मैं गल जरूर कह देवां कि जिन्नाचेर असी टक साल ना जुड़े होयां संता मा पुर्खां दी साड़े उपर बक्षिश है टक साल दे कला कला विध्यारती सक्यारती साड़ी फॉज मिपकरता नुए पंथ वरोदियाँ करके मकाबिला चाहिए लुगत साल नाल अपने आपनों अपने पेन पर नब लुगतर पिए बर अब दस्यागे प्रेयागे काटे थे कहां कि आसे चाहें तश सब करना इक मैं इन नो संपर्दानी में टकसाल शब्दी वर्दांगां कि संपर्दा जड़ी हुं दिया हूँ, फशेश करके किसे एक सेवा लेए, अपन कह सके दिया कि एक सेवा दो मिध्लिया थे उस नो गवगदाया जन्द है पर टकसाल समुच्ची सेवा नो आ रही है, चाहे हो तार्मी खेत्र विच होवे चाहे सडे विद्यार्थिया नो नशे मुक्ति दी चाहे आनवाले कोंकि समाई दे विच नशा वी ऐसा एक कोड़ पह गया कि टकसाल दा एहम रोल है कि बच्चेया नो थो उठाके गुर्सिख्खी वाल लेके जाना सो जोके समेदे विच वी संत महापुर्श गयानी संत हरनां सिंग जी खालसा दी जो जीवन दी विशेशता है क्योंकि मैं इस तो पहला कि टकसाल मैं जान दा सी पर मैं काट पड़िया सी क्योंकि यूनिवर्स्टी विच आजान करके अकादमिक विद्या दावला रुजान होन करके इस बारे को खास नहीं पर सके पर जोदों कोई सोजी होई ता मैं संत गयानी हरनां सिंग जी खालसा दे जीवन तो इन्ना वद पर बावत होया कि शोटी जी उमर देवेच दास साल दी उमर देवेच संत गयानी जरनैल सी खालसा पिंडराम वाली अपने नाल लागे माँ पे उदे नाचान दे होया हमी के नहीं साथा बच्चा शोटा है माँ ता ते पिता दा मोजड़ा वो साथे तो मनी चल ले जाना ते के नदी अवस्था विल शोटी है कि अपने क्रिया भी नहीं कर सकते पर क्योंकि ओ गुरु गोर्मन सिंग साहिब जिदी बक्ष सी कि माँ पुर्षा ने तकसाल क्योंकि माँ पुर्षे सी जनू जान दे सन पहला कि होना वाला समाजड़ाओ बहुत पारी है ते ऐसे योग अगुदी ऐसे योग माँ पुर्खा दी तकसाल नू जरूरत पहनी है जिनना ने अपना पुरा जीवन तकसाल ने विच कालना काल के अपने आपनों सिरडी बनाया अपने आपनों नितनेमी बनाया सनू और मान और फकर होना चाहिदा है कि ऐसे माँ पुर्ख साड़े कोल है माँ पुर्खा ने जो सिख विर्षे ने सुब अलन दा बहुत वड़ा उप्राला कीता फदिगर साव इखे सिखी नौजन जो वद रे नशिया ते पत्तपुन ने लहर नो ठल पाउन लई अते सिखां दी जेड़ी सोच है जेड़ी ओ कट दे अल जारी है जाकि वद नहीं जाही दी सी उथो उपर चाके एक महान विशव दाजड़ा विर्षा संभाल विशव सिख समयलन करवाया और नोट करने वाली गाल है कि एन्ना वड़ा पारी अकट पिछले कई साला वज़ कदीनी सी होया जो मा पुर्खा दे बख्षी सदका और सिख पंथ दे पूरे संसार देवेच इस चीज नो चड़ दी कला दे सिटे वज़ों और वाले विद्यार्थियां सख्यार्थियां ने इस तो सेद लेके और ये कार्ज़ करने हैं और सी करदे भी रवांगे ऐसी हैं बख्षेशा, मापुर्षा ने साध्य उपर कितिया ने कुछ होन लेटास जड़ियां थोड़े जे अईरे बारे विचार कर लेने जरूरी है क्योंकि संत्वबा हर नाम से जी खालसा जीदा जीदा जीवना ने मरता मैं अक्सर क्योंकि थोड़ी जी संत्वजी भी इस चीज तो कहने किस्त rubber कर दो है क्योंकि मैं duty कर दा मिरा जदों में ऑष्यार्षा यहां ने कथा करनी है क्योंकि थोड़ी जीज़िए जीडे वह इनुख यह उठा करनी है बाट यह मंदर खाल है न दूटी तो जाके मैं साथ डे आठ ता टाइम होंदा से डूटी थे मैं उस्तनों साथ वजी ये प्रोग्राम बना ला ना भी आज संता ने उत्थे महापुर्खा ने कथा करनी है मुखवाग दी तक किसे ना किसे तरीके ना शुट्टी मार ला संता ने उप्र हमले की तिनपार संत जीवलों ऐसी निमर्ता कि उना ने कदी अपने मुक्तों कदी कोई माड़ा शब्द नहीं बोलिया कदे किसने यह नहीं जिताया कि ओ केंदे हैं सिर्फ गुर्प्रमात्वां दी रजादे विच्छों हमेशा रहने अपने माड़ा शब्रमात्वां दी रजादे विच्छों हमेशा रहने उठके उस ब्यान दी खंड़ना किती उस ब्यान नो रद दी निंद्या किती ते ओ पार्टी नो भी हज एक एना प्या कि ये पार्टी दा ब्यान नहीं एक इसे निजी ब्यान है सो ऐसी निर्पैता सनुमान है संत बाबा हरनान सेंजी खाल सा और साड़े मुखियां दे जीवन दे उपर जो इना दी विशेशता है अपना बंगला साब चले जाएए कि गर्णिवीदा कम वाता वर नो कि ना प्यार कर देने मापुर्श बंगला साब गर्णिवीदा कम हो रहे है उस तो बाब होने होने 312 सिंगां दे रहाई हुई है संता ने कावी लंबे टाइम तो इस दी भी मांग कर रहे है सन पंथ भी कर रहे सी और संता हरनान से जी खालसा भी टकसाल दा जो प्रियोजन सी उस बारे विए कह रहे सी कि एज एड़ 312, 314 सिंगां दे रहाई है अपना कालिस उचीतों बार कड़े जान तो आज जो सान पंथ नो एक ठंडी हवा दिली दे तक तवन वाई है ये मांपुर्खां दी जीवन दी वशेष्ता है हो यांपुलान दी खिमा वाही गुरुजी का खलसा वाही गुरुजी